नमस्कार दोस्तों, RBSE माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान के 10वीं का रिज़ल्ट आया। रिज़ल्ट आने के साथ ही कई ऐसी प्रतिभाएं सामने आई। उन विलक्षण प्रतिभाओं को देखकर सभी आश्चर्यचकित हुए। ऐसी ही एक विलक्षण प्रतिभा से आज आपको हम मिलाएंगे। लगातार हम आपको जो प्रतिभाएं हैं अपने क्षेत्र की उनसे मिलवा रहे हैं ताकि प्रेरणा ले सकें और वो बच्चे जो आगे आने आने वाले सत्रों में एग्ज़ाम देने वाले हैं वो भी एक टारगेट बना सकें, वो भी सीख सकें कि किस तरह से अपने टारगेट को पाया जाता है, किस तरह से एक पक्के मजबूत इरादे के साथ पढ़ाई की जाती है। ऐसे ही एक विलक्षण प्रतिभा से आज हम आपको मिलवाएंगे जो बच्चा राजस्थान टॉप किया है। बिल्कुल मैं आप सही सुन रहे हैं, RBSE माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के 2020 सत्र के राजस्थान टॉपर हंसराज फोगावट के घर पर इस वक्त हम मौजूद हैं, sikar ज़िले के तासर छोटी गांव में। आइए हंसराज फोगावट से मिलते हैं और बातचीत करते हैं कि किस तरह से ये जो बच्चे टॉपर्स होते हैं वो तैयारियां किस तरह से करते हैं और किस तरह से उसने भी अपने लक्ष्य को साधने के लिए तैयारियां की थी। मैं हूं नागेश कुमार कौशिक, आप देखना शुरू कर चुके हैं kdh rajasthan. आइए मिलते हैं, बातचीत करते हैं हंसराज फोगावट से। हर सफल व्यक्ति के पीछे एक संघर्षशील कहानी होती है और हर संघर्षशील कहानी का अंत सफलता ही होता है। आप सभी जानते हैं कि बहुत सारे बच्चे होते हैं जो पूरे लगन के साथ तैयारियां करते हैं, पूरी साल तैयारियां करते हैं, बहुत सारी एक शेड्यूल भी बनाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे विलक्षण प्रतिभाएं होती है जो अपनी प्रतिभा के दमखम को दिखाती है और पूरी दुनिया को चौंका देती है। ऐसी ही एक विलक्षण प्रतिभा जिसने पूरी राजस्थान को चौंका दिया है, पूरे राजस्थान के बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट, महंगी महंगी एजुकेशंस को पीछे छोड़ते हुए, सभी को पीछे छोड़ते हुए नंबर वन का खिताब 2020 का उसने जीता है। हंसराज फोगावट कैमरे पर मेरे साथ में है, उनसे बातचीत करेंगे और ध्यान से आप भी सभी लोग देखना कि किस तरह से एक टॉपर्स जो बच्चे होते हैं वो तैयारियां कैसे करते हैं ताकि आप भी अपने जीवन में सफलताएं पा सकें। बहुत बहुत स्वागत है आपका और बधाइयाँ हैं आपको ढेर सारी। आपने पूरे राजस्थान को चीयर किया है, राजस्थान में नंबर वन आप रहे हैं। तो जैसा कि मैं पहला प्रश्न यही करता हूं और पहला प्रश्न सभी के दिमाग में भी यही होता है कि सीक्रेट क्या होता है। आपके हिसाब से क्या सीक्रेट होता है? कोई भी जैसे टॉप करता है या टॉप करने के लिए क्या सीक्रेट्स होने चाहिए, क्या ध्यान रखना चाहिए?
सर सीक्रेट की कोई बात नहीं है, बस पढ़ाई पर फोकस करो और पढ़ाई पर फोकस करेंगे तो अपने आप ही टॉप होंगे। और मैंने भी अपनी पढ़ाई पर पूरा फोकस किया था, इसलिए आज मैंने राजस्थान को टॉप ही किया है।
तो राजस्थान को आपने टॉप किया तो आपको उम्मीद थी आप राजस्थान को टॉप करेंगे?
हाँ, मेरे को लग रहा था कि मैं राजस्थान को टॉप कर सकता हूँ और रिज़ल्ट आने के बाद पता चला कि मैंने राजस्थान को टॉप किया है सर।
तो मतलब आपको जैसे रिज़ल्ट आपका आया उस दिन भी आपका क्या वो मोमेंट रहा होगा कि उस दिन जैसे अभी आपको पता था कि रिज़ल्ट आने वाला है और रिज़ल्ट आया और सबसे पहले जैसे आपको किसने बताया और क्या वो एक्साइटमेंट मोमेंट रहे होंगे, कैसी वो प्रतिक्रिया रही होगी आपकी उस क्षण के लिए?
सर रिज़ल्ट आने से पहले मैं थोड़ा नर्वस था और जैसे जैसे रिज़ल्ट की घड़ी नज़दीक आ रही थी नर्वसनेस बढ़ती जा रही थी। लेकिन रिज़ल्ट आने के बाद मैं स्कूल से फ़ोन आया था और उन्होंने ही बताया कि आपके 99.50 अंक बने हैं और उसके बाद तो खुशी खुशी हो गई सर।
क्या मोमेंट रहा होगा? जैसे आप रिज़ल्ट आने वाला था तो आपने सेट बनाया भी होगा कि मेरे नंबर किस तरह से आएंगे और किस तरह से क्या नंबर कटने वाले हैं या नहीं कटने वाले हैं, उस तरह से आपने पहले भी सोच रखा होगा।
हाँ, वो मैंने तैयारी से पहले सोच रखा था कि इसमें मेरे कट सकते हैं तो इस पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। तो उसी तरह से मैंने जिस पर मेरे टेस्टों में सबसे कम आते थे उस पर मैंने सबसे ज़्यादा ध्यान दिया था और मेरे पाँच में तो सौ में से सौ आए हैं और संस्कृत में नाइन्टी सेवन में अंक आए।
बिल्कुल, आपको ऐसे रहा होगा कि इस सब्जेक्ट में मेरे को डिफ़िकल्ट आ रही है कभी पढ़ाई के दौरान पहले, तो उस सब्जेक्ट को आप कैसे तैयार करते थे कि इस सब्जेक्ट में मेरे को डिफ़िकल्टी आ सकती है या मैं यहाँ पर इस विषय में कहीं थोड़ा सा कमज़ोर ना पड़ जाऊँ, तो उस डिफ़िकल्टी को दूर करने के लिए तैयारियाँ किस तरह से होती थी आपकी?
जिस भी सब्जेक्ट में डिफ़िकल्टी आती है या कोई भी टॉपिक में डिफ़िकल्टी आती है तो उसमें मेरे टीचर्स ही मेरे को सहयोग करते थे और उन्होंने ही मेरी डिफ़िकल्टीज़ को दूर किया था सर। हाँ, और उन्होंने मुझे प्रोत्साहन भी किया था कि आपके नाइन्टी नाइन आ सकते हैं।
जैसे आप पढ़ाई करते थे तो आपने एक शेड्यूल बना रखा होगा पढ़ाई का भी कि इतने घंटे अपने को पढ़ना है, तो आपका किस तरह से पढ़ाई का क्या दिन भर में कितने घंटे पढ़ते थे?
सर क्लास के अलावा मैं छः से सात घंटे सेल्फ स्टडी करता था। उसमें जो मैं क्लास में पढ़ाया जाता था वही उस दिन उस दिन मैं वही पढ़ता था और लगभग पूरा मैटर तैयार कर लेता था क्लास का पढ़ाया हुआ।
तो सेल्फ स्टडी जो घर पे करते हैं, एक स्कूल में पढ़ाई होती है, दोनों की भूमिका को आप किस तरह से देखते हैं? स्कूल की पढ़ाई कितना महत्व रखती है और सेल्फ स्टडी जो हम खुद करते हैं वो कितनी काम आती है?
सर ज़्यादा तो सेल्फ स्टडी काम आती है और स्कूल में भी बहुत बच्चे पढ़ते हैं, लेकिन जो ज़्यादा सेल्फ स्टडी करता है उसको उतने ही ज़्यादा अंक हासिल करते हैं।
तो अब आपने कोई टारगेट भी बनाया होगा लाइफ में कि अपन आगे ये सब्जेक्ट लेंगे और इस तरह से ये सब करेंगे?
हाँ, इलेवेंथ में मैं साइंस में मैथ लेना चाहता हूँ और उसके बाद एनडीए में ऑफिसर बनना चाहता हूँ सर। हाँ।
वो मतलब एक विशेष कोई रोल मॉडल या कोई ऐसे टारगेट कि वही आप बनना चाहते हैं, कोई किसी को आपने देखा या क्या, क्यों ऐसा आपके दिमाग में आया?
नहीं, देश की सेवा ही करना चाहता हूँ सर, सेना में ऑफिसर बनना चाहता हूँ।
ये एक बहुत बड़ी बात है, देश सेवा और उसके लिए समर्पित परिवार है और इसी इज्जत के साथ इनके परिवार को यहाँ गांव और sikar ज़िले में जाना जाता है। और बिल्कुल इस बच्चे में भी वही भावना है कि मैं कुछ देश के लिए करना चाहता हूँ। ये एक जज्बा बहुत ज़रूरी है आज की युवा पीढ़ी में। तो और मैं पढ़ाई लिखाई से ही संबंधित थोड़ी सी बातें और करूँगा कि एक जैसे कोई बच्चे अब जैसे अगले साल बैठेंगे, इस सत्र में बैठेंगे, वो आपको एक आइडियल की तरह देखेंगे, तो उनके लिए आपका क्या मैसेज रहेगा कि उनको किस तरह से तैयारियां करनी चाहिए कि वो भी जीवन में सफलता प्राप्त करें?
सर सबसे पहले तो वो अपने माता पिता और गुरुजनों का सम्मान करें और वो जो कहें उनके अकॉर्डिंग ही अपनी तैयारी करें और जैसे उनको जो पढ़ाए, जो जिस दिन पढ़ाया जाता है वो उसी दिन तैयार करें ताकि आगे उन पर प्रेशर ना पड़े।
एक जैसे पढ़ाई के अलावा एक चीज़ और भी होती है, मोटिवेशन, कॉन्फिडेंस। तो आप अपने मोटिवेशन के लिए क्या आपका तरीका होता था कि जब जैसे आप पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ाई करते करते कभी आपको ऐसा महसूस हुआ कि आप जैसे बोर हो रहे हैं या आपको या कभी भी ऐसा मोटिवेशन की आवश्यकता है, तो आप मोटिवेशन की आवश्यकता होती तो आप कहाँ से आप मोटिवेट होते? जैसे इसके लिए कई प्लेटफॉर्म्स हैं, मैं उदाहरण के तौर पर जब जो पूछना चाह रहा हूँ मैं समझाने की कोशिश करता हूँ कि जैसे अपन स्कूल से भी मोटिवेट होते हैं, अध्यापकगण भी मोटिवेट करते हैं अपने को, परिवार के लोग भी मोटिवेट करते हैं, या अपन आज सोशल मीडिया का टाइम है तो सोशल मीडिया में भी मोटिवेशनल बहुत सारी चीज़ें उपलब्ध होती है यूट्यूब वगैरह प्लेटफॉर्म्स पे। तो आप मोटिवेशन के लिए और कॉन्फिडेंस को और बिल्ड करने के लिए क्या यूज़ करते थे?
मेरे परिवार वाले और स्कूल वाले मेरी मोटिवेशन थे और उनको ही देखकर मेरे अंदर कॉन्फिडेंस आता था सर।
मैं परिवार के जन भी हमारे साथ में हैं, थोड़ी थोड़ी बातचीत उनसे भी करता चलूँगा। हंसराज फोगावट के दादाजी गोवर्धन जी फोगावट मेरे साथ में हैं, उनसे भी बातचीत करते हैं और उनकी पारिवारिक पृष्ठभूमि को समझने की कोशिश करते हैं। बहुत स्वागत और बहुत बहुत बधाइयाँ आपको कि आपके परिवार से आपके बच्चे ने आज इतना बड़ा नाम रोशन किया है। और मैं ये कहूँ कि शायद आज जैसे मैं भी आपके पास आया हूँ तो आज हंसराज की वजह से मैं आपके पास आया हूँ, यानी कि आपके परिवार का बहुत बड़ा नाम है, लेकिन आज आपके परिवार को हंसराज के नाम से जाना गया, यानी आपके पोते के नाम से आपको दुनिया जान रही है। कितना अच्छा लग रहा है, कितना प्राउड होता है।
बहुत बढ़िया, बहुत खुशी हो रही है साहब एकदम से।
तो आप, आपको उम्मीद थी कि आपका जैसे पोता है ये तैयारियां कर रहा है, पढ़ाई कर रहा है, तो ये इस तरह से राजस्थान को टॉप कर देगा?
ये पेपर दे के आता था तो मैं पूछता था तो वो बोलता कि मैं पूरा करके आया हूँ, तो मेरे को ऐसा था कि उतना नहीं आएगा लेकिन नाइन्टी फाइव नाइन्टी सेवन तक तो आ ही जाएगा, ये ये उम्मीद रखता था मैं तो।
तो परिवार में भी, जैसे एक परिवार में भी ज़रूरी होता है कि हम परिवार से भी ऐसी उसको भूमिका दें, परिवार में ऐसा माहौल रखें कि बच्चा पढ़ सके। तो आपके पारिवारिक माहौल के बारे में जानना चाहूँगा, शिक्षा के इस स्तर को भी जानना चाहूँगा कि जैसे आपके परिवार में सब लोग कितने पढ़े लिखे हैं और क्या इसको सुविधाएं मिलती थी।
सब टेंथ तक हैं, टेंथ तक सभी पढ़े लिखे हैं, टेंथ इलेवन तक।
सभी पढ़े हुए हैं, टेंथ तक पढ़े हुए हैं।
हाँ,
बहुत ज़्यादा पढ़ाई में कोई ऐसा?
ये बी एड किया हुआ एक छोटा वाला इसका अंकल है वो।
अच्छा,
हाँ, ये भाई है, वो ये बुआ जी है, वो बी एड की हुई है, और हम तो इतने टेंथ के हैं सभी।
तो आप यहाँ पर क्या खेती करते हैं?
कौन मैं के हाँ, खेती का काम करते हैं हम तो।
खेती करते हैं। और मवेशी वगैरह भी, जानवर वगैरह भी रखते हैं?
हैं, जानवर ही है।
जानवर।
हाँ, पाँच पाँच छः भैंस हैं, गाय ही पाँच छः,
आजीविका आपकी खेती है या और भी कोई?
बाहर भी धंधा है मेरा तो, कॉन्ट्रैक्ट लाइन है।
हंसराज फोगावट जो तैयारी करता था और उस तैयारी के दौरान एक बीच में संघर्ष भी बना कि उनके पिताजी का एक जैसे एक्सीडेंट हुआ, उसमें हाथ से उनके लग गई थी, एक परिवार में एक दूसरा टाइप का सा माहौल हो गया था, फिर भी उसने हौसला नहीं खोया। मैं उस बात को जानना चाहूँगा, उनके पिताजी मेरे साथ में हैं प्रहलाद जी फोगावट, आपसे ही जानना चाहूँगा कि पहले तो आपकी तबीयत अब कैसी है और क्या वाक़या क्या हुआ था?
तबीयत अब ठीक है सर। वह कैसा बात है कि थ्रेसर है, मशीन है ट्रैक्टर वाली, उसमें गेहूँ निकाल रहे थे और गेहूँ निकालते वक्त ये हाथ आ गया अंदर, हाथ पूरा क्षतिग्रस्त हो गया था। एस एम एस में इलाज करवाया, वहाँ पर ऑपरेशन हुआ। बाद में घर का माहौल गड़बड़ा गया और हंसराज इसको भी बहुत दिक्कत हुई। घर पर चालीस पैंतालीस बीघा वहाँ गेहूँ गेहूँ बाढ़ रहा, बम बहुत दिक्कत हुई। वही हो बेचारो एक बाद के वहाँ सीकर ऑपरेशन करवाया दो, अब जार कुछ सुधार है।
आपके कितने बच्चे हैं?
दो बच्चे हैं, एक बच्चा एक भाई, एक हाँ
लड़का एक लड़की। तो यानी कि आपके पीछे काम संभालने वाला ये आपका बच्चा एक ही हुआ।
एक ही, एक ही बच्चा यही।
आप समझ सकते हैं कि और ये जो ये जो घटना हुई थी, ये घटना कब हुई थी?
आठ अप्रैल को।
आठ अप्रैल को, यानी कि आपके एग्ज़ाम के बीच में हो गया।
हाँ। हाँ।
हाँ, एग्जाम के बीच में
लॉकडाउन अपने बाईस मार्च से लॉकडाउन शुरू हो गया था, जनता कर्फ्यू लगने के बाद में। और आपके कौन कौन से पेपर बाकी रह गए थे?
सामाजिक और गणित का।
सामाजिक और गणित के पेपर भी रह गए थे। और इस बीच परिवार में ऐसी घटना भी घटी, लेकिन फिर भी आपने हौसला नहीं खोया और उन दोनों विषयों में आपने सौ में से सौ लिए।
हाँ सर, सौ में से सौ आए सर।
तो आपको घर पे काम भी करना पड़ता होगा।
हाँ सर, घर पर काम भी जिम्मेदारी तो सभी हो गई थी पापा के हाथ के लग जाने के बाद, लेकिन थोड़ा थोड़ा समय निकाल कर देता था पढ़ाई को, और उसकी बदौलत है कि आज उनमें भी मेरे सौ में से सौ आए।
जो भी काम होता है वो पूरा का पूरा काम करता है। जैसे लाइन लगानी है, सिंचाई करनी है, खेती करनी है, ट्रैक्टर से हेरा पलाव कर, निकलवाना है, पूरा काम करता है। और इस, इस तीस, तीन या चार महीने के पीरियड में कम से कम चार या पाँच घंटे रोज़ काम करता था घर पर।
उस टाइम पर रिजल्ट आने वाला था चार बजे और हंसराज है वो वो गाय भैंस है उसको पूछ नहीं रहा था। जैसे रिजल्ट आया तो खुशी का माहौल हो गया। और कल भी काम तो हमेशा ऐसा कोई दिन भी नहीं है जो पाँच छः पाँच छः घंटा काम नहीं करता है, ऐसा कोई दिन नहीं है।
कई ऐसे युवा बच्चे हैं जो टॉप की तैयारी करते हैं और उनमें बहुत इच्छा होती है कि हम टॉप करेंगे, लेकिन वो कुछ पीछे रह जाते हैं। तो उनके लिए भी क्या आपका मैसेज रहेगा कि वो बिल्कुल निराश नहीं हो और आगे से आगे और बढ़िया तैयारी करें?
सर ये ज़रूरी नहीं होता कि जो बच्चा टॉप करे वही आगे जाकर सक्सेस हो। जिन बच्चों के कम परसेंट आते हैं वो भी आगे जाकर बहुत कुछ बड़ा करते हैं। जैसे डॉक्टर APJ Abdul Kalam ने भी कहा था कि असफलता ही सफलता की पहली सीढ़ी है, तो असफलता मिलने पर हमें निराश नहीं होना चाहिए सर।
बहुत अच्छी बात है। असफलता, कोई असफलता आखिरी नहीं होती, उसके बाद फिर सफलता मिल सकती है यदि आप हौसला नहीं खोएं और अपने इरादों को मजबूत रखें। तो अब क्या आपका पारिवारिक और क्या रहेगा कि आप किस तरह से आपका घर का आपकी ज़िम्मेदारी भी आप संभालते हुए आगे बढ़ेंगे, तो किस तरह से आप चाहते हैं कि आपके परिवार से और आगे सभी से सपोर्ट आपको मिले ताकि आप आगे जीवन में लक्ष्य प्राप्त करें?
हाँ सर, अभी तो काम का प्रेशर तो है लेकिन इतना ज़्यादा नहीं है, और अभी स्कूल भी नहीं खुली है, तो बाद में साइंस मैथ लेकर आगे एनडीए में तैयारी करना चाहता हूँ सर।
थोड़ा सा अब स्कूल के बारे में भी अपन थोड़ी सी बातचीत करते हैं आपकी, क्योंकि स्कूल की भी भूमिका एक अहम रही है। तो स्कूल में आपको जैसे पढ़ाया जाता तो किस तरह से पढ़ाया जाता था, आपका कोर्स कब तक पूरा हो गया था और क्या रिवीजन और क्या टेस्टिंग या नोट्स, क्या शेड्यूल क्या था?
सर हमारा स्कूल में कोर्स लगभग नवंबर दिसंबर तक पूरा हो गया था। उसके बाद वीकली और मंथली टेस्ट लगते थे, उनमें रिजल्ट भी आते थे, जिनमें मेरे कभी दो अंक कटते थे कभी तीन। तो जहाँ मेरे अंक ज़्यादा कटते थे मैं वहीं ज़्यादा फोकस करता था सर। हाँ
आखिरी मैसेज आपका क्या रहेगा कि आगे सभी जो बच्चे हैं वो सफलता प्राप्त करें और सफलता की क्या कुंजी होती है?
सर, सफलता की कुंजी तो माता पिता और गुरुजन ही होते हैं। जैसे वो माता पिता भी अपनी जिम्मेदारी निभाएं और गुरुजन भी सपोर्ट करें तो सफलता मिल ही जाती है सर। हाँ।
आपने कभी ट्यूशन या कोचिंग्स की थी?
ट्यूशन नहीं किया जाता सर, नहीं नहीं, स्कूल में पढ़ाया जाता था।
कभी नहीं किया ट्यूशन? स्कूल में पढ़ाया।
हाँ, ट्यूशन नहीं लेते थे अलग से।
बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है कि ये देखिए बिल्कुल कोई भी ट्यूशन्स नहीं लिया और अपनी सेल्फ स्टडी के दम पर जो स्कूल में पढ़ाया गया उस स्कूल की पढ़ाई को अपने साथ लिया और सेल्फ स्टडी की और एक राजस्थान टॉपर्स बनकर उभरा। हम आकांक्षा रखेंगे, हम यही उम्मीद रखेंगे और हमारी यही शुभकामनाएं रहेगी कि ये बच्चा एक दिन पूरी दुनिया में अपना नाम रोशन करे और जिस तरह से उसने राजस्थान को टॉप किया है, एक दिन भारत को टॉप करे और अपने पूरी दुनिया में अपने परिवार, अपने गांव, इस राजस्थान की भूमि, मरुभूमि का नाम रोशन करें। मैं हूं नागेश कुमार कौशिक, अपने कैमरामैन सहयोगी अनिल प्रजापत के साथ आप सभी का धन्यवाद।